नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपने देखना शुरू कर दिया है First Bihar Jharkhand और आपके साथ मैं हूं देवाशीष कुमार। तालिबान से जुड़े इस वक्त की खबरों के साथ मैं फिर से एक बार आपके सामने हाजिर हूं। इस वक्त जिस हम खबर की चर्चा करने जा रहे हैं वो तालिबान से जुड़ा है। हम आपको बता दें कि एक बात जो इस वक्त तालिबान में बहुत ज़ोर शोर से उठ रहा है कि आखिर तालिबान ने जिस तरह से अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है तो आखिर कौन से ऐसे देश हैं जो उन्हें मान्यता प्रदान करेगी। हालांकि सबसे पहले हम आपको बता दें कि चीन ने पहले से ही तालिबान को जो है अफगानिस्तान के कब्जे को लेकर मान्यता दे दी है, लेकिन कई ऐसे देश हैं जो अभी भी उन्हें कूटनिरपेक्षता की मान्यता देने से मना कर रहे हैं। विस्तार से इस खबर पर चर्चा करते हैं और आपको हम जानकारी देते हैं कि कौन से ऐसे देश हैं जो तालिबान को अफगानिस्तान के कब्जे के बाद उन्हें राजनीतिक मान्यता देंगे या नहीं। दरअसल अफगानिस्तान में तालिबान कब्जे के बाद यह सवाल उठने लगा है कि दुनिया में कौन से देश तालिबान शासन को कूटनीतिक मान्यता देंगे। दुनिया के मुल्कों के समक्ष अब तालिबान शासन को लेकर यह सवाल खड़ा हो गया है। यह सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि अफगानिस्तान में एक लोकतांत्रिक सरकार पर तालिबान चरमपंथियों ने बंदूक के बल पर कब्जा किया है। ऐसे में यक्ष प्रश्न यह है कि क्या दुनिया के लोकतांत्रिक देश तालिबान हुकूमत को मान्यता देंगे? आखिर यह कूटनीतिक मान्यता क्या है? किसी देश के लिए इसका क्या महत्व है? इस मान्यता का तालिबान हुकूमत पर क्या प्रभाव पड़ेगा? हम आपको बता दें कि तालिबान को किन देशों ने मान्यता दी है। दरअसल तालिबान ने 15 अगस्त को अफगानिस्तान की राजधानी काबुल पर कब्जा कर लिया है। राष्ट्रपति अशरफ गनी अफगानिस्तान छोड़कर जा चुके हैं। इसके एक दिन बाद चीन ने औपचारिक तौर पर तालिबान शासन को मान्यता भी दे दी है। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता च्युंग ने कहा है कि चीन अफगान लोगों को अपना भाग्य तय करने का अधिकार सम्मान करता है। हम आपको बता दें कि वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में अफगानिस्तान में तालिबान सरकार को पाकिस्तान, संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब ने ही मान्यता दी थी। हालांकि वर्ष 2021 में हालत बदले हुए हैं। इस बार कई देश तालिबान को मान्यता देने की तैयारी में हैं। चीन ने तो तालिबान शासन को मान्यता भी प्रदान कर दी है। उधर संयुक्त राष्ट्र परिषद अब तक अफगानिस्तान मसले पर दो बैठकें कर चुका है। दोनों ही बैठक में यह संकेत निकल कर आया है कि ताकत के साथ जनता पर थोपी गई सरकार को मान्यता नहीं दी जाएगी। ब्रिटेन और नाइजर तो सीधे-सीधे यह कह चुके हैं। भारत ने अभी तक अपने पत्ते जो हैं नहीं खोले। हालांकि भारत पूरे घटनाक्रम पर अपनी पैनी नज़र बनाए हुए है। तो साफ तौर पर हमने आपको बताया कि तालिबान को लेकर आखिर कौन से वो देश हैं जो मान्यता देने की तैयारी कर रहे हैं। लगातार अफगान से जुड़े ताज़ा तरीन खबरों के सामने मैं आपके सामने हाजिर होता रहूंगा।
कोई भी नई अपडेट जैसे ही आएगी तालिबान से जुड़ी हम आपके सामने ज़रूर लाएंगे। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हाँ, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर अभी तक हमारे YouTube चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। नमस्कार।